Hello friend, welcome to my channel. आज हम kaddu ki Sabji बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही इजी है और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कद्दू का सब्जी। कद्दू का सब्जी बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम के करीब कद्दू। आप देख सकते हैं इसको हम ऐसे शेप में काट लिए हैं। अभी चलते हैं बनाने के प्रोसेस में। देखिए कढ़ाई गरम हो गया है। अभी हम तीन से चार टीस्पून ऑयल डाल देंगे। तेल को हम कुछ टाइम ऐसे ही गर्म होने देंगे। अभी तेल गर्म हो गया। अभी हम इसमें आधा छोटी टीस्पून जीरा, आधा छोटी टीस्पून सरसों और आठ से दस लहसुन के कलियां जो कद्दूकस किया हुआ डाल देंगे और दो सूखी लाल मिर्च, और इसको थोड़ा मिला ले जैसे कि इसका थोड़ा कच्चापन चला जाए। अभी हम इसमें डाल देंगे आठ से दस करी पत्ता और एक Mediam size का प्याज और इसको ऐसे ही फ्राई कर लेंगे जैसे कि प्याज थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए। अभी हम इसमें डाल देंगे एक pinch हींग। हींग हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और खाना भी सही से डाइजेस्ट हो जाता है। अभी हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी टीस्पून हल्दी, आधा छोटी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक, और इसको हम अच्छे से मिला देंगे और दो से तीन मिनट ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। और देखिए दो से तीन मिनट हो गया। अभी हम इसमें काट के रखे थे कद्दू, वही डाल देंगे। देखिए अभी हम इसमें कद्दू डाल दिए हैं और इसको कुछ टाइम ऐसे ही फ्राई करेंगे। इसको अच्छे से मिला लें। कुछ टाइम ऐसे ही फ्राई कर लिए हैं। अभी हम इसको ढक देंगे और ढक के कुछ टाइम ऐसे ही पकाएंगे और बीच-बीच में ढक्कन को थोड़ा निकाल के चेक करते रहे। अभी हम फिर से ढक देंगे। तीन से चार मिनट हो गया। अभी ढक्कन निकाल के देखेंगे। देखिए फिफ्टी परसेंट जितना फ्राई हो गया है। अभी हम इसको कुछ टाइम और ढक के पकाएंगे। चार से पाँच मिनट हो गया। अभी ढक्कन निकाल के चेक करेंगे। देखिए एटी परसेंट जितना फ्राई हो गया है। अभी हम बिना ढके इसको कुछ टाइम ऐसे ही फ्राई करेंगे।
देखिए कद्दू अच्छे से फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसके ऊपर थोड़ा धनिया का पत्ता डाल देंगे, मिला लें। अभी हम गैस बंद करके इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए हमारा कद्दू का सब्जी बन के रेडी हो गया। आप इसको गरम गरम खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसको रोटी, पराठा, पूरी के साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आई होप आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.